नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम मकर राशि वालों के लिए जो शनि महाराज हैं, किस प्रकार से अब आपके लिए जो शनि का साढ़े साती है उसका प्रभाव किस प्रकार से कम होने वाला है, क्योंकि आपको भी अब बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है, क्योंकि इससे पहले आप जो है लगभग शनि की साढ़े साती क्योंकि आपके अंतिम चरण में है, ऐसे ही शनि महाराज कुंभ राशि से निकल करके मीन राशि में चले जाएँगे, आपके लिए शनि की साढ़े साती खत्म हो जाएगी। परंतु अब ये जो अंतिम चरण चल रहा है इसमें आप थोड़ी बहुत परेशानी महसूस कर रहे होंगे, लेकिन अब ये भी खत्म होने वाला है। ग्रहों की परिस्थिति आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त अभी बनने वाली है। 4 सितंबर से बाद से ये मूवमेंट स्टार्ट हो गई है और 31 अक्टूबर के आते आते परिस्थितियाँ बहुत शुभ होने वाली है। क्योंकि हमें हमेशा याद रखना चाहिए, जितने भी मकर राशि या मकर लगन वाले जातक इस वीडियो को देख रहे हैं, उनको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपके लिए जो ग्रह बहुत ज़्यादा दिक्कत देने वाले होते हैं या जिन ग्रहों की दशा अंतर्दशा आपके लिए थोड़े बहुत परेशानी लेकर के आती है, चाहे वो स्वास्थ्य संबंधी परेशानी है, चाहे वित्त संबंधी मतलब पैसों की कमी हो जाए या रिश्तों में कुछ खराबी हो जाए, या जो काम है वो बने ना बिगड़ने शुरू हो जाए, ज़मीन मकान के विवाद होने शुरू हो जाए, वो तीन ग्रहों को आप विशेष तौर पर अपनी जन्म कुंडली में देखिए कि उनकी परिस्थिति क्या है। अर्क, भौमा और अंगिरसा। अर्क कहा जाता है सूर्य महाराज को और भौम कहा जाता है मंगल को और अंगिरस है देवगुरु बृहस्पति। ये तीन ग्रह आपकी जन्म कुंडली में कहीं ना कहीं आपको दुष्परिणाम देते हैं। शनि महाराज लगन के स्वामी हैं, त्रिकोण के स्वामी हैं, तो आपके लिए ये शुभ परिस्थितियाँ खड़ी करते हैं। और सबसे जबरदस्त शुभ परिस्थिति आपके लिए जो ग्रह खड़ा करते हैं वो है शुक्र महाराज, भार्गव सुता जिनको कहा जाता है। शुक्र महाराज आपके लिए बहुत जबरदस्त शुभ परिस्थितियाँ खड़ी करते हैं और यही परिस्थितियाँ अभी जो है आपको जैसे ही इकतीस अक्टूबर के बाद राहु अपनी राशि परिवर्तन कर देंगे, उसके बाद देखिएगा आपको कितना ज़बरदस्त लाभ की परिस्थितियाँ प्राप्त होने वाली है। तो वीडियो को आगे आप बढ़ाऊं और इसके बारे में चर्चा करूं, आपसे वही आग्रह है जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, एक बेल आइकन उसे प्रेस कर दें और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दें। तो देखिए अभी होने वाला क्या है कि देवगुरु बृहस्पति जो है वो वक्री स्थिति में चल रहे हैं 4 सितंबर से, और वक्री स्थिति का मतलब है देवगुरु बृहस्पति आपके चतुर्थ स्थान में जो गोचर कर रहे हैं, अब ये अपनी ही राशि जो है मीन राशि की ओर अग्रसर हो गए हैं, बैकवर्ड डायरेक्शन में चले हैं। और मैंने आपको पहले भी कहा है, अभी इस वीडियो के स्टार्टिंग में भी कहा था कि देवगुरु बृहस्पति अंगिरस जिनको कहा जाता है, आपकी जन्म कुंडली में आपको शुभ परिणाम नहीं देते हैं। त्रिशाडे हाउस के स्वामी होते हैं तो इनकी दशा अंतर्दशा कहीं ना कहीं दिक्कत करती है, परंतु जैसे ही वक्री स्थिति में अब ये हो गए हैं तो अब ये अपनी राशि की ओर चले और राशि में कोई भी ग्रह जब अपनी स्वराशि अपने घर में जाता है तो वो अच्छे परिणाम देता है। कोई भी व्यक्ति अपने घर में आकर के नुकसान नहीं पहुंचाता है, ये सर्वविदित सत्य है, हम खुद भी अपने पे भी आजमाते हैं इस चीज़ को। तो देवगुरु बृहस्पति अपनी राशि मीन राशि की ओर अग्रसर हैं, इसलिए ये यहाँ पर ये अपने अब शुभ परिणाम देने के लिए बाधित हो गए हैं। अन्यथा ये आपको नुकसान पहुंचाते हैं, पर अब ये बाधित हो गए हैं कि अब अपने ही घर में आ गए हैं। परिस्थितियां इस तरह से बनने वाली हैं कि अपने घर की ओर अग्रसर हैं। तो यहाँ से एक तो ये होने वाला है। उसके बाद 31 अक्टूबर को राहु महाराज, जो कि मैंने आपको पहले कहा कि मंगल की राशि में विद्यमान है और मंगल जिसको भौम कहा जाता है वो भी आपकी जन्म कुंडली में मैलेफिक, बहुत ज़बरदस्त मैलेफिक कैटेगरी में आता है। हालाँकि आपको ज़मीन, मकान, भूमि, वाहन की परिस्थितियाँ खड़ी कर देगा, परंतु एक बार दिलाने के बाद फिर इन्हीं चीज़ों से आपको ये नुकसान की परिस्थितियाँ खड़ी करता है। तो मंगल आपके जीवन में इस तरह की परिस्थितियाँ खड़ी करते हैं। अब हो रहा क्या रहा है कि राहु मंगल की राशि में इस समय विद्यमान है, तो राहु में भी वही प्रभाव लिए हुए हैं और ये सारा प्रभाव जो है आपके सारे केंद्र भावों में राहु यहाँ फैला रहे हैं। अन्यथा अगर मंगल आपकी जन्म कुंडली में बाहर है या वर्तमान में गोचर की परिस्थितियाँ भी जो थी वो केंद्र स्थानों से बाहर चल रही थी, क्योंकि अभी आपकी भाग्य स्थान में गोचर कर रहे हैं, तो इतना नुकसान मंगल स्वयं नहीं पहुंचा पा रहे थे जितना वो राहु के द्वारा। राहु एक एजेंट है कि जिस तरह से अगर हम इसको समझे कि एक पुलिस थाने का एसएचओ अगर यहाँ पर मंगल है तो जो उसको एग्जीक्यूट करने वाले हैं, जो कांस्टेबल्स हैं, जो संतरी हैं, वो वहाँ पर राहु है। तो राहु वो ऑर्डर्स एग्जीक्यूट कर रहा था, तो वहाँ से राहु का जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जैसे ही राहु वहाँ से जाएगा, मंगल जो है वो निस्तेज या बलहीन हो जाएंगे, उसको जो उसके काम करने वाली जो बाजुएं हैं वो कमज़ोर हो जाएगी। तो राहु जैसे ही आपकी मीन राशि में चले जाएंगे तो आपके केंद्र भाव जो है वो दूषित प्रभावों से बहुत हद तक कम हो जाएंगे, क्योंकि आपके सप्तम स्थान का स्वामी, आपकी जन्म कुंडली में आपके सप्तम स्थान का स्वामी चंद्रमा लगन में बैठा होता है। तो ये एक अच्छी परिस्थिति होती है, ये राजयोग कारक कैटेगरी में आता है। और सबसे ज़बरदस्त राजयोग कारक जो कैटेगरी आपकी जन्म कुंडली में बनती है वो है भृगुसुता का और साथ ही साथ जो है वो इंदुसुता का संबंध, मतलब शुक्र और बुध का संबंध अगर आपकी जन्म कुंडली में है, कहीं भी ये दोनों ग्रह बैठे हुए हैं, दृष्टि संबंध है, कोई भी संबंध बनाए तो बहुत शुभ राजयोग देते हैं। तो यही परिस्थितियां अभी गोचरवश भी बनने वाली हैं, ये दोनों ग्रह आपस में मिलने वाले हैं और वहीं पर शनि की शक्ति यहाँ पर अब कम होती हुई नजर आएगी। शनि जैसे ही कमजोर स्थिति में नजर आएंगे, आपको शनि की साढ़ेसाती का जो दुष्प्रभाव चल रहा है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा और केंद्र भाव आपका अब स्ट्रांग होने वाला है। शुक्र आपका बली होने वाला है, क्योंकि शुक्र जो है अपनी जो यात्रा इसकी स्टार्ट होने वाली है ये आपके सप्तम स्थान से जो है दशम स्थान से होता हुआ आपकी लगन की ओर अग्रसर है। तो ये अच्छी स्थिति में शुक्र को इस समय कह सकते हैं, क्योंकि ये वाला समय शुक्र अच्छे परिणाम यहाँ पे व्यक्ति को देता है। और वहीं मंगल की परिस्थिति की हम बात करें तो वो कमज़ोर स्थिति की ओर बढ़ रहा है और राहु वहाँ से बाहर चले जाएंगे तो केंद्र प्रभाव, केंद्र में जितने भी घर हैं उन पर से दूषित प्रभाव वहाँ से मिट जाएगा। तो शनि की निस्तेज स्थिति, बृहस्पति का जो है वो अपनी राशि में आ जाना जो आपको नुकसान पहुंचा रहा था वो यहाँ पर शुभ परिणाम लेकर के आएगा। और वहीं पर जैसे मैंने आपको कहा कि मंगल भी कमज़ोर हो जाएंगे जब उनकी बाजुएं राहु के रूप में जो है वो एक तरह से कट जाएंगी, तो वो भी अपना दुष्प्रभाव ज़्यादा आपको नहीं दे पाएंगे।
तीसरा ग्रह जो मैंने आपको कहा था आपकी जन्म कुंडली में दुष्प्रभाव लेकर के आता है, वो लेकर के आता है देवगुरु बृहस्पति। तो बृहस्पति की चर्चा मैंने आपको कर दी है कि अब वो अपने ही घर में आ गए हैं, तो वो बाधित हैं कि अब आपको वो शुभ परिणाम दे। उसके अलावा आपको अपनी जन्म कुंडली में सूर्य की स्थिति को भी अवश्य समझना चाहिए, क्योंकि अष्टम स्थान के स्वामी होते हैं। हालांकि अष्टम स्थान का स्वामी सूर्य और चंद्रमा, इन दोनों को अष्टमाधिपति दोष नहीं लगता है, मतलब ये आपके लिए मारक की स्थितियां नहीं खड़ी करते हैं, परंतु फिर भी सूर्य यहाँ पर कुछ ना कुछ दुष्परिणाम आपको देने की कोशिश करते हैं, जिसमें नेत्र विकार हो जाता है, सरकार के व्यक्ति, किसी व्यक्ति के साथ आपकी समस्याएं, झगड़े हो जाते हैं, कोई टेंडर्स की दिक्कतें हो जाती हैं, आत्मविश्वास में ये कमी करता है। परंतु वर्तमान में जो सूर्य है वो भी आगे की ओर बढ़ रहे हैं और शनि को ये कमजोर करते हुए नजर आएंगे। दशम स्थान की ओर अग्रसर हैं, दशम स्थान में सूर्य महाराज बहुत ज़्यादा बली होते हैं, मंगल भी वहाँ पहुँच जाएंगे। तो इस प्रकार से जो है वो शनि को ये निस्तेज करते हुए नजर आ रहे हैं ये सभी ग्रह। और राहु शनि की ओर बढ़ते हुए नजर आएंगे तो शनि के प्रभाव और भी आपकी जन्म कुंडली में कम हो रहा है, बृहस्पति उस तरफ बढ़ रहे हैं। तो ये सभी चीज़ें जो है आपके लिए बहुत शुभता की ओर बढ़ती हुई नजर आएंगी। और इन शुभता का परिणाम ये होगा कि मकर राशि वालों के अब काम बनने शुरू हो जाएंगे। साढ़े साती का जो दुष्प्रभाव आप काफ़ी समय से झेल रहे थे, जो आपके सप्तम स्थान का स्वामी चंद्रमा है, अब वो इस दूषित अवस्था से बाहर आने वाला है। वो खिलने वाली अवस्था में आ जाएगा, प्रफुल्लित अवस्था में आ जाएगा, शुभ परिणाम देने वाली अवस्था में आ जाएगा। तो मकर राशि वालों को मैं ये कह सकता हूँ कि अब जो है वो शुभ दिन स्टार्ट होने वाले हैं। या आप यूँ मान लीजिए कि 4 सितंबर से जो है इसका चक्कर घूमना शुरू हो चुका है। 31 अक्टूबर के बाद परिस्थितियाँ जो हैं वो अनुकूल दिखनी शुरू हो जाएंगी आपको, और आपके लिए बहुत शुभ समय आगे आने वाला है। तो मैं आपको अभी से ये बधाई दे देता हूँ कि आपका बहुत ही अच्छा समय अब आगे आने वाला है। कष्ट, क्लेश, दुख, तकलीफ़ें, परेशानियाँ, झंझट, व्यर्थ का घूमना, व्यर्थ का व्यय, काम का ना बनना, चिड़चिड़ापन, संबंधों में जो है वो टकराव की स्थितियाँ हो जाना, ये सब अब खत्म होने वाला है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.